फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं त्वचा के रंग को गोरा खूबसूरत बनाने का एक बेजोड़ नुस्खा लेकर आई हूँ। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए, ये बिल्कुल फ्री है। और क्लिक करें बेल आइकन पर मेरे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। आज जो मैं नुस्खा बताने जा रही हूँ, इसके इस्तेमाल से आपकी त्वचा का रंग काफ़ी हद तक निखर जाएगा और त्वचा काफ़ी ग्लो करने लगेगी। सबसे पहले चाहिए चावल का आटा। चावल के आटे के इस्तेमाल से त्वचा की रंगत में बहुत ज़्यादा निखार आता है। यह एक बहुत बढ़िया स्क्रब का भी काम करता है। चावल का आटा आप मार्केट से भी ले सकते हैं या फिर इसे घर पर भी तैयार कर सकते हैं। दूसरी जो चीज़ है वो है बेसन। बेसन हमें लेनी है एक चम्मच। बेसन हमारी त्वचा को बहुत बढ़िया तरीके से साफ़ करता है। इसके इस्तेमाल से त्वचा मुलायम बनती है। अगर आप रोज़ाना फेस वॉश की जगह बेसन इस्तेमाल करेंगे चेहरा धोने के लिए तो फ़र्क आपको साफ नज़र आएगा। तीसरी चीज़ है वो है संतरे के छिलके का पाउडर, वो भी हमें लेनी है एक चम्मच। इसे मैंने घर पर तैयार किया है। इसे बनाने के लिए आप संतरे के छिलके को धूप में सुखाकर पीसकर पाउडर तैयार कर सकते हैं। चौथी चीज़ है कच्चा दूध। कच्चा दूध हमें इतनी मात्रा में मिलानी है ताकि एक अच्छा सा पेस्ट बन सके। कच्चा दूध हमारी त्वचा को गोरा बनाता है और इसके इस्तेमाल से दाग धब्बे भी दूर हो, होते हैं। इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। इस तरीके से अपना पेस्ट तैयार कर लें। अब इसे अपने त्वचा पर लगाएं। सूखने पर हल्के हाथों से रगड़ते हुए छुड़ा लें। सादे पानी से चेहरा धो लें। आपको पहले इस्तेमाल से ही काफ़ी फ़र्क नज़र आएगा। त्वचा की खूबसूरती काफ़ी हद तक बढ़ जाएगी और त्वचा काफ़ी ग्लो करने लगेगा। इसके लगातार इस्तेमाल से कुछ ही दिनों में आपकी त्वचा का रंग बहुत ही ज़्यादा निखर जाएगा। मेरे वीडियो को शेयर ज़रूर करें।